Hello dear student, myself Mohammad Imran Ansari. Dear student, today we will discuss about genetic codes. Genetic code क्या होता है बच्चों, ध्यान से आप लोग समझते चलिएगा। Genetic code एक ऐसा कोड होता है बच्चों जो कि एमआरएनए पे पाया जाता है। एमआरएनए पे ये सारे के सारे कोड्स पाए जाते हैं जिनको Genetic code के नाम से जाना जाता है। ये Genetic code का निर्माण तब होता है जब डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन होता है और ट्रांसक्रिप्शन होने के बाद से जब एमआरएनए जो होता है बन जाता है और एमआरएनए साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य में चला जाता है। उस टाइम बच्चों उस पर एक कोडान्स बनते हैं जिनको Genetic codon कहा जाता है और उस कोडान को ढोने के लिए टीआरएनए आता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे इसके बारे में एक एक करके समझ सकते हैं। सबसे पहले it is the sequence of nucleotide nitrogen bases in mRNA that contain information for protein synthesis means translation. The sequence of three bases determining a single amino acid is called codon. देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे कोडान दिख रहे होंगे, A U G, U A C, ठीक है, जी यू ए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्रिपलेट फॉर्म में यानी तीन दिन के समूह में आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कोडान्स दिख रहे हैं। बच्चों ध्यान दीजिएगा, ए यू जी जो होता है ये starting codon होता है और यू ए ए जो होता है बच्चों ये एक तरह का stop codon होता है। इस प्रकार से अगर देखा जाए बच्चों तो चौंसठ कोडान होते हैं, सिक्सटी फोर कोडान्स पाए जाते हैं, जिसका खोज सबसे पहले जॉर्ज गैमो एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने किया था। Suggested that for coding twenty amino acid, यानी कि इन्होंने बताया था कि जेनेटिक कोडान्स जो होते हैं वो ट्वेंटी एमिनो एसिड को कैरी करते हैं यानी ढोते हैं। The code should be made up of three nucleotide, जो तीन न्यूक्लियोटाइड से बना रहता है। Thus there are sixty four codons. अभी मैंने बताया कि चौंसठ कोडान्स होते हैं, चौंसठ कोडान में से इकसठ जो कोडान्स होते हैं बच्चों वो पूरी तरह से एमिनो एसिड को ढोते हैं और जिसमें से बच्चों तीन कोडान जो होते हैं उसको स्टॉप या नॉनसेंस या टर्मिनेशन कोडान के नाम से जाना जाता है। बच्चों नेक्स्ट एक और साइंटिस्ट है हरगोविंद खुराना, इन्होंने केमिकल मेथड के द्वारा आरएनए मॉलिक्यूल का सिंथेसिस करना शुरू किया था। उसके बाद से मार्शल नायरेनबर्ग जो थे ये cell free system of the protein synthesis को इन्होंने बताया था, ठीक है। सेवेरो ओका जो एक एंजाइम का खोज किए थे जिसका नाम था polynucleotide phosphorylase is used polymerized RNA with defined sequence in template template independent manner. ये बच्चों आपको जॉर्ज गैमो दिख रहे हैं, हरगोविंद खुराना है, मार्शल नाइडबर्ग है और ये सेवेरो ओका। ये जो साइंटिस्ट थे, ये चारों साइंटिस्ट जो हैं ये Genetic codon से रिलेटेड सभी तथ्य को इन लोगों ने बताया था।
यहाँ पे बच्चों आप सभी लोग देख सकते हो ये ट्वेंटी टाइप्स के अमीनो एसिड आप लोग को दिख रहे हैं जो कि ट्रांसलेशन प्रक्रिया में भाग लेते हैं। सबसे पहले बच्चों alanine, arginine, asparagine, aspartic acid, cysteine, glutamine, glutamic acid, glycine, histidine, isoleucine, इस प्रकार से ल्यूसीन, लाइसिन, ऐसे इस प्रकार से आप देखेंगे तो 20 एमिनो एसिड आपको 20 एमिनो एसिड आपको दिख रहे हैं। ये सभी अमीनो एसिड बच्चों कंडेंस होके बच्चों एक protein बना लेते हैं, यानी आपस में जुड़ के एक protein बना लेते हैं, जो कि अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे। जेनेटिक कोडान्स में आप लोग देख सकते हैं बच्चों, इस प्रकार से आपको जेनेटिक कोडान दिख रहा है यू सी ए जी, क्योंकि ये आर एन ए है, टी आर एन ए पे यू सी ए जी ये इस प्रकार से दिखाई देगा। यू सी ए जी इधर भी आप लोग लिख देंगे इसको कैसे बनाया जाता है। और यहाँ पे आप देखेंगे यू सी ए जी, यहाँ पे U C A G, U C A G और यू सी ए जी, यानी ऐसे ऐसे करके आप चारों के पास चार चार का समूह में आप ऐसे लिख देंगे। अब उसके बाद से ये यू और ये यू, इन दोनों को मिला कर देखिए यू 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 हो गया, और फिर से यहाँ पर एक और देखेंगे यू, यानी यू यू यू. नेक्स्ट आप नीचे आएंगे यू यू और या इसका बच्चों सी, फिर यू और यू, फिर से यहाँ पे देखेंगे ए, फिर यू और यू यहाँ पर देखेंगे जी, यानी कि इस प्रकार से आप देख सकते हैं। या आपको अगर लिखना है बच्चों तो आप अगर मान लीजिए दूसरा नंबर अगर इसको लिखे हैं, कैसे लिखा गया है बच्चों, तो देखिए पहले सी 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 चार बार आप लिख दीजिए, फिर ये ऊपर वाला आपको यू दिख रहा है, इस यू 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 को चार बार लिख दीजिए, और ये चारों जो आपको दिख रहा है बच्चों इन चारों को यहाँ पर लिख दीजिए। अगर नहीं समझ में आया तो आप एक बार और समझ लीजिए, मैं आपको अच्छे से बताना चाहता हूँ, एक बार और आप सभी लोग अच्छे से देख लीजिए। देखिए बच्चों सबसे पहले किया क्या जाता है, मैं ये थर्ड नंबर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। थर्ड नंबर में क्या क्या होगा बच्चों, पहले ए वाला है तो ए वाला लाइन से आप चारों को लिख लीजिए, फिर यहाँ पे देखिए यू के सामने है तो यू वाला भी बच्चों आप लोग चारों को यहाँ पर लिख दीजिए। उसके बाद से ये चारों इसके सामने है तो यू सी ए जी यहाँ पर लिख दीजिए। इस प्रकार से आप देखेंगे तो ट्रिपलेट ट्रिपलेट के फॉर्म में आपको कोडान्स दिखाई देने लगेगा। और सभी कोडान्स जो होते हैं बच्चों ये प्रत्येक इसके लिए एक पार्टिकुलर स्पेसिफिक एमिनो एसिड होते हैं, यानी कि जो बना है एमिनो एसिड उसी को ये ढोएगा, बाकी किसी दूसरे को टच भी नहीं कर सकता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट हम लोग बच्चों थोड़ा सा साइलेंट फीचर पढ़ते हैं जेनेटिक कोडान्स के बारे में, तो ध्यान से समझते चलिएगा। कोडान्स इज ट्रिपलेट, यानी थ्री लेटर कोडान होते हैं, कोड होते हैं ये, ठीक है। Sixty one codons code for amino acid, जिसमें से केवल जो इकसठ कोडान होते हैं वही एमिनो एसिड कोड होते हैं, और तीन कोडान जो होते हैं बच्चों ये किसी भी अमीनो एसिड को नहीं धोते हैं, जिसका नाम है बच्चों U A A, U A G और यू जी ए। ये किसी भी प्रकार के एमिनो अम्ल को नहीं ढोने का काम करते हैं। They act as stop codon, ये stop codon के नाम से जाने जाते हैं। stop codon का काम ये करते हैं, यानी protein बनने की प्रोसेस को रोक देते हैं, या इसी को टर्मिनेशन कोडान कहेंगे या नॉनसेंस कोडान भी इसको कहा जाता है। बच्चों एक और बात ध्यान रखिएगा, जो ए यू जी होता है ये stop codon होता है और starting codon होता है। और बच्चों ध्यान दीजिएगा, A U G double function करता है, दो प्रकार का ये फंक्शन करता है। सबसे पहली बात तो कि ये जो है ये सबसे पहले ए यू जी जो होता है मेथियोनिन एमिनो एसिड कोड होता है। दूसरी बात यह है कि ये बच्चों आपको जो दिख रहा है ए यू जी ये पूरी तरह से starting codon है, ठीक है। उसके बाद से आप अगर देखेंगे इसी को इनिशिएटर कोडान भी कहते हैं। ये हमारे अगर यूकैरियोटिक के अंदर है तो इसको मेथियोनिन कहेंगे, लेकिन अगर प्रोकैरियोटिक के अंदर देखेंगे तो फार्मिल मेथियोनिन इसको कहेंगे प्रोकैरियोटिक के अंदर। सेम चीज़ ये करता है बच्चों। An amino acid is coded by many codons, बहुत से कोडान से ये जुड़े रहते हैं, except A U G for methionine and U G G for tryptophan, ठीक है। Such codon are called degradant, यानी कि बच्चों ये किसी भी दूसरे कोडान से नहीं जुड़ते हैं, ये केवल एक ही एमिनो एसिड से जुड़े रहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी के सभी ट्रिपलेट के फॉर्म में आपको दिखाई दे रहे होंगे इस प्रकार से। ये बच्चों आप यू ए ए जो देख रहे हैं ये एक तरह का stop codon है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे बच्चों नंबर ऑफ फ्लक्चुएशन, ठीक है ना, बिटवीन एडजेसेंट कोडान, यानी कोडान के बीच में बच्चों किसी भी कोडान के बीच में आप देखिए कहीं भी कॉमा नहीं होता है, कहीं कॉमा नहीं लगता है। The codon reads in M R N A in the contiguous fashion, यानी कि इसको हम लोग बच्चों पढ़ सकते हैं, एक केवल एम आर एन ए के अंदर ही इसको हम लोग पढ़ पाएंगे। Genetic code यूनिवर्सल, यानी एक तरह का यूनिवर्सल होता है, इसको बदला नहीं जा सकता। For bacteria to human U U U does for phenylalanine, ठीक है। Some exception are found in mitochondrial codon, ठीक है, एंड इन सम प्रोटोजोआन्स। यहाँ आप देखेंगे genetic codes is non overlapping, genetic code non overlapping होता है, इसमें कोई भी ओवरलैप नहीं पाया जाता है। Genetic code is unambiguous specific, यानी स्पेसिफिक होता है, जिसको ज़रूरत है वहीं पे जाके जुड़ेगा, विदाउट किसी की ज़रूरत में ये अपने आप जाके किसी से नहीं जुड़ता है। That is बच्चों one codon specific only one amino acid, यानी कि एक कोडान जो होता है एक स्पेसिफिक एमिनो एसिड को ढोने का काम करता है। नो बेस पेयर, यानी इसमें कोई भी कॉमा वॉमा नहीं लगता है बच्चों, इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। जस्ट हम लोग बच्चों बात करेंगे यहाँ पे इसके अंदर म्यूटेशन और जेनेटिक कोडान्स के अंदर कोई कोई म्यूटेशन हो जाता है तब क्या होता है। बच्चों देखिए म्यूटेशन के अंदर क्या होता है, अगर ये आपको Genetic code आपको एमआरएनए दिख रहा है, इस एमआरएनए के अंदर कोई एक्स्ट्रा मान लीजिए बेस पेयर आके जुड़ जाए, ठीक है, तभी इसके अंदर परिवर्तन हो जाएगा, क्योंकि इसको ट्रिपलेट चाहिए, अगर एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा तो एक चार हो जाएगा, बाकी सब तीन तीन हो जाएंगे, नहीं हो पाएगा protein सिंथेसिस। या यहाँ से बच्चों मान लीजिए एक कोडान बाहर निकल जाए, अगर बाहर निकल जाएगा तभी protein सिंथेसिस नहीं होगा। या मान लीजिए यहाँ से पूरा का पूरा सीक्वेंस ही चेंज हो जाए, तो बच्चों होता क्या है, अगर चेंज हो गया यानी कि अगर कोडान के अंदर चार आ जाए कोडान या दो आ जाए कोडान, ठीक है, तो वहाँ पे ट्रिपलेट के फॉर्म में नहीं दिखाई देगा आपको। जब ट्रिपलेट के फॉर्म में नहीं दिखाई देगा तो बच्चों ये protein सिंथेसिस की प्रोसेस को नहीं करेगा। इस बात को अच्छे से आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। यानी कि इसके अंदर म्यूटेशन हो जाएगा, हो सकता है इसको सिकल सेल एनीमिया हो जाए, ठीक है। तो जिसके अंदर म्यूटेशन हो जाता है, म्यूटेशन हो जाएगा तो फिर protein का सिंथेसिस ठीक से नहीं हो पाएगा। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अभी बच्चों ये म्यूटेशन का ही पार्ट है। अब बच्चों थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं एमआरएनए का टाइप, ठीक है। टाइप्स ऑफ एमआरएनए कितना होता है, तो बच्चों तीन तरह का एमआरएनए होता है। एक होता है बच्चों एमआरएनए जिसको मैसेंजर आरएनए कहते हैं, जो कि ट्रांसक्रिप्शन से बनता है। डीएनए से एमआरएनए बनने की प्रोसेस को ही बच्चों कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। Provide template for translation protein synthesis, यानी कि ये टेम्पलेट को बनाता है ट्रांसलेशन कराने के लिए। किसके क्यों ट्रांसलेशन होता है बच्चों? protein सिंथेसिस, यानी protein की प्रक्रिया होती है, बनने की प्रक्रिया होती है। आर आर एन ए यानी जिसको राइबोसोमल आर एन ए कहा जाता है, structural catalytic role during translation. For example 23S ribosome, यानी कि जो आपको दिख रहा है राइबोसोम जो है ये 23S है। R R N A is in bacteria act as ribozyme, ठीक है। टी आर एन ए जिसको हम लोग ट्रांसफर आर एन ए कहते हैं, या इसी को सॉल्यूबल आर एन ए या एस आर एन ए के नाम से भी जाना जाता है। Bring amino acid for protein synthesis, protein synthesis के लिए बच्चों ये जेनेटिक कोड्स को लेके आता है उसको पढ़ने के लिए। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, नाइट्रोजनस बेस यहाँ पे जुड़ा रहता है एम आर एन ए के अंदर, और ये आप जो देख रहे हैं ये एक तरह का एम आर एन ए होता है बच्चों, आर आर एन ए यानी राइबोसोमल आर एन ए, ये एम आर एन ए ये है, ये ribosomal R N A, R R N A, और जो आप ये देख रहे हैं बच्चों ये टी आर एन ए है, यानी कि ट्रांसफ़र आर एन ए, ठीक है बच्चों। जस्ट इसके बाद से अब हम लोग एक एक के बारे में बच्चों हम लोग डिस्कस करेंगे अच्छे से। तो सबसे पहले बच्चों फ्रांसी के क्रिक साइंटिस्ट थे, postulate presence of the an adapter molecule that can read the code and link with the amino acid. मतलब ये ऐसा होता है जो एक अमीनो एसिड से जुड़ने का काम करता है। T R N A is called adapter molecule because it has an anticodon. T अगर देखिए बच्चों, टी आर एन ए अगर नहीं रहेगा तो protein सिंथेसिस की प्रोसेस नहीं होंगी, इस बात को याद रखिएगा। एन एंटीकोडॉन लूप होता है इसके अंदर that has bases complementary to do codons, ठीक है, कोडॉन्स को बनाने के लिए। एन एमिनो एसिड एक्सेप्टर, इसके पास एमिनो एसिड एक्सेप्टर होते हैं, विच एमिनो एसिड, जिसे ये एमिनो एसिड को क्या करता है यहाँ पे देखिए बाइंड करता है, ठीक है। राइबोसोम बाइंडिंग लूप, इसके पास राइबोसोम बाइंडिंग लूप भी पाया जाता है बच्चों। एंजाइम बाइंडिंग लूप, यहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये एंजाइम बाइंडिंग लूप है, यानी कि एंजाइम को भी ये क्या करता है, बाइंड करने का काम करता है। यानी जितना भी देखा जाए सब का सब फीचर टी आर एन ए के अंदर बच्चों पाए जाते हैं। जस्ट आप लोग हम लोग बात करेंगे फॉर इनिशिएशन, यानी शुरुआत में there is no there is there is another T R N A called initiator R N A, इसको हम लोग इनिशिएटर आर एन ए के नाम से भी जानेंगे। There are no T R N A for stop codon, यानी टी आर एन ए पे किसी तरह का कोई भी stop codon नहीं पाया जाता है। सेकेंडरी टू डी, यानी इसको अगर हम लोग डायमेंशनल स्ट्रक्चर देखेंगे बच्चों तो वो इस तरह से आपको दिखाई देगा, ये टू डी ठीक है ना बच्चों। और अगर बच्चों हम लोग इसका थ्री डी देखेंगे तो ये उल्टा एल के जैसे दिखाई देगा, ठीक है, इन्वर्टेड एल के रूप में ये दिखाई देगा बच्चों, इसको याद रखिएगा। अब बच्चों ध्यान दीजिए यहाँ पे जो टाइप्स ऑफ आरएनए में for initiation there is another tRNA called initiator tRNA, there is no tRNA for stop codon. tRNA पे कोई stop codon नहीं होता है। और अगर आप टू डी देखेंगे तो आपको इस तरह से जो अभी पीछे आप देखें उस तरह दिखाई देगा, ये आपका टू डी स्ट्रक्चर है। और थ्री डी स्ट्रक्चर आप देखेंगे बच्चों तो स्मॉल ये एल यानी उल्टा एल के जैसे आपको दिखाई देगा, ठीक है बच्चों। यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं ये कोडान है एमआरएनए के पास और टीआरएनए के पास एंटी कोडान होता है, और अपने साथ ये अमीनो अम्ल के साथ ये टीआरएनए आके इसके साथ अपने एंटी कोडान को उसके कोडान के साथ यानी एमआरएनए के कोडान के साथ जोड़ देता है, ठीक है बच्चों। उसी तरह से ये भी, ये सेरीन है अमीनो एसिड, ये आपको ट्रिप्टोफान दिख रहा है, लेकिन बच्चों ये ट्रिप्टोफान नहीं होगा बच्चों, ये होगा मेथियोनिन। मेथियोनिन इसलिए होगा क्योंकि बच्चों ए यू जी जो होता है ये एक तरह का starting codon होता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों कि Genetic codon आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जस्ट इसके बाद से बच्चों हम लोग बात करेंगे ट्रांसलेशन प्रोसेस के बारे में और protein कैसे बनता है उसके बारे में। तो थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए, बहुत जल्द वो वीडियो भी मैं आप लोगों को अपलोड कर दूंगा। Thank you for watching.